तो दोस्तों आज एक और Portfolio को हम रिव्यू करेंगे। तो जिनका ये Portfolio है इनका नाम है प्रगति मैम एंड ये साउथ इंडियन स्टेट कर्नाटका में रहते हैं एंड साथ ही साथ कनारा बैंक में ये एज ए एम्प्लॉय काम करते हैं। I came across your channel when I was new to share market. Since then, I'm continuously following your channel. I'm big fan of your analysis. Thank you, ma'am. Sir, I can save monthly around ten thousand to fifteen thousand. Okay, काफ़ी बड़ा अमाउंट है एंड इस अमाउंट से काफ़ी बड़ा वेल्थ लॉन्ग टर्म में क्रिएट किया जा सकता है। I have to make S I P of this amount. I want to hold this portfolio for at least five years. तो बेसिकली इनके Portfolio में अभी ट्वेंटी Stocks है, ये जानना चाहते हैं कि कौन से Stocks को रखना चाहिए, कौन से Stocks को ऐड किया जा सकता है एंड किन को होल्ड करना चाहिए। तो इन्होंने रिसेंटली इन्वेस्टमेंट स्टार्ट किया है एंड अक्टूबर महीने की फर्स्ट वीक से इन्होंने इन्वेस्टमेंट स्टार्ट किया है एंड, uh, ये जानना चाहते हैं कि इनका जो Portfolio है क्या ये ओवर डाइवर्सिफाइड है या नहीं, तो देखेंगे आगे जाके। रिसेंटली इन्होंने कुछ कंपनी में बाइंग किया है, लाइक, uh, पॉलीकैब, मैरिको, डाबर में इन्होंने बाइंग किया है एंड जुबिलेंट फूड, लॉरस लैब्स में भी इन्होंने फ्रेश एंट्री लिया है। ये जानना चाहते हैं कि एच डी एफ सी लाइफ को क्या होल्ड करना सही होगा, कंपनी बहुत ही स्लो चलता है। तो ऐसा नहीं कि जो कंपनी स्लो चलता है वो कंपनी ख़राब है। अगर आप देखोगे पास्ट में तो रिलायंस ने भी एक टाइम पे काफ़ी रिटर्न नहीं दिया था एंड काफ़ी टाइम तक कंसोलिडेट किया था। एच यू एल की अगर हम बात करें तो वो भी लगभग आठ नौ सालों तक कंसोलिडेट कर रहा था। तो ऐसा नहीं कि जो कंपनी नहीं चल रहा अभी वो आगे नहीं चलेगा। कंपनी का अगर देखोगे तो आपको प्रॉफिटेबिलिटी कंटिन्यूसली इंप्रूव होता हुआ नजर आएगा। तो ज़रूर आज नहीं तो कल ये कंपनी काफ़ी अच्छा रिटर्न देगा, तो आपको ज़रूर इस स्टॉक को कंटिन्यू करना चाहिए मेरे हिसाब से। बाकी डिसीजन आपका है, बट मेरे हिसाब से H D F C life को कंटिन्यू करना चाहिए। कंपनी ने रिजल्ट डिक्लेयर किया, देखते हैं कल के दिन रिजल्ट का कैसा इंपैक्ट स्टॉक के ऊपर होता है। तो दोस्तों चलिए अभी देख लेते हैं इनके Portfolio में कितने Stocks है एंड, uh, कौन से कंपनीज है एंड किन को रखा जा सकता है, किसको निकाला जा सकता है। तो अभी तक इन्होंने टोटल इन्वेस्टमेंट किया है four lakh sixty one thousand का। करेंट Portfolio का size four lakh eighty eight thousand का बन चुका है एंड टोटल Portfolio के ऊपर अप्रोक्सीमेटली छः परसेंट यानी कि सत्ताईस हज़ार का प्रॉफिट इनको हो रहा है। इनके Portfolio में टोटल ट्वेंटी सिक्स कंपनीज हम लोगों को देखने को मिल रहा है एंड छः और हम लोग को पोजीशन में देखने को मिल रहा है, बट हम सिर्फ होल्डिंग्स के ऊपर ही फोकस करेंगे। तो फर्स्ट कंपनी एशियन पेंट, उन्नीस हज़ार का इन्वेस्टमेंट है, अभी तो कोई प्रॉफिट ज़्यादा नहीं है बट कंपनी बहुत अच्छा है तो लॉन्ग टर्म के लिए ज़रूर कंटिन्यू करना चाहिए। उसके बाद नेक्स्ट है बजाज फाइनेंस, थर्टी थाउजेंड का इन्वेस्टमेंट है, दो परसेंट का प्रॉफिट हो रहा है। अगेन बहुत अच्छी कंपनी को आपने चूज़ किया, स्ट्रॉन्ग कंपनी है तो ज़रूर कंटिन्यू करना चाहिए। नेक्स्ट है डाबर एंड इधर पे दस हज़ार पाँच सौ का इन्वेस्टमेंट है, एक परसेंट का लॉस हो रहा है बट एफ एम सी जी की ये भी एक स्ट्रॉन्ग कंपनी है एंड लॉन्ग टर्म का रिटर्न्स भी काफ़ी अच्छा है, मल्टीबैगर स्टॉक है तो कंटिन्यू किया जा सकता है। उसके बाद है दीपक नाइट्राइट एंड इधर पे आपने उनतीस हज़ार का इन्वेस्टमेंट किया है, उन्नीस परसेंट का शानदार प्रॉफिट मिल रहा है। तो दीपक नाइट्राइट भी एक बहुत अच्छा कंपनी, कंटिन्यू करना चाहिए बट I think ये रिटर्न अभी कम हो चुका है क्योंकि दीपक नाइट्राइट हाई लेवल से काफ़ी गिर भी चुका है, बट फिर भी कंपनी अच्छा है तो कंटिन्यू करना चाहिए।
उसके बाद जो नेक्स्ट कंपनी है ये है रिलायंस एंड छब्बीस हज़ार का इन्वेस्टमेंट इधर पे है। आपको प्रॉफिट मिल रहा है तीन परसेंट का। रिलायंस ने रिसेंटली ही अपना रिजल्ट पोस्ट किया है एंड काफ़ी अच्छा रिजल्ट कंपनी ने पोस्ट किया है, बाजार को बीट किया है। अभी देखना पड़ेगा कि कल के दिन रिजल्ट का कैसा इंपैक्ट होता है, बट वो एक शॉर्ट टर्म इंपैक्ट रहेगा। मेरे हिसाब से रिलायंस जैसे जायंट कंपनी ने बहुत अच्छे अर्निंग्स के जो नंबर है वो पेश किए, तो लॉन्ग टर्म के लिए कंटिन्यू करना चाहिए एंड कंपनी का कामकाज रिन्यूएबल में भी देखने को मिलेगा फ्यूचर में, तो ज़रूर आप कह सकते हो कि इसको रहना चाहिए। उसके बाद नेक्स्ट कंपनी है रूट मोबाइल एंड बाईस हज़ार का इन्वेस्टमेंट इधर पे है। दो परसेंट का लॉस अभी हो रहा है, बट कंपनी अच्छा है, कंपनी के जो क्वार्टरली नंबर्स है वो काफ़ी अच्छे थे, बट फिर भी स्टॉक गिरा है। तो ये जो स्टॉक इसको लॉन्ग टर्म के लिए कंटिन्यू किया जा सकता है, लिस्टिंग के बाद बहुत अच्छा रिटर्न स्टॉक दे रहा है। तो आप थोड़ा सा यहाँ पे एलोकेशन को देखिएगा, क्योंकि बाकी कंपनीज़ का अगर हम देखें इधर पे तो एशियन पेंट में आपने उन्नीस हज़ार का इन्वेस्टमेंट किया है, बट अगर रूट मोबाइल का देखा जाए तो एशियन पेंट से ज़्यादा इन्वेस्टमेंट है। तो ऐसे जो छोटे छोटे पॉइंट है इसके ऊपर आप नज़र रख सकते हो कि एशियन पेंट में एलोकेशन थोड़ा सा ज़्यादा होगा तो ये Portfolio और स्ट्रॉन्ग बन जाएगा। ओके, एंड इस Portfolio में रिस्क एंड जो फ्लक्चुएशन है वो काफ़ी कम हो जाएगा। बाकी एशियन पेंट के ऊपर एक न्यूज़ भी मैंने कल कवर किया था, देखते कि वो न्यूज़ क्या होता है आगे जाके। उसके बाद नेक्स्ट जो कंपनी ये है एस बी आई कार्ड एंड पाँच हज़ार तीन सौ का इन्वेस्टमेंट इधर पे, स्ट्रॉन्ग कंपनी है एंड चार परसेंट का प्रॉफिट भी आपको मिल रहा है, तो कंटिन्यू किया जा सकता है। उसके बाद है टाटा एलेक्सी एंड इधर पे ग्यारह हज़ार सात सौ का इन्वेस्टमेंट है, ग्यारह परसेंट का प्रॉफिट मिल रहा है। कंपनी ने रिसेंटली अपना रिजल्ट डिक्लेयर किया, काफ़ी अच्छा रिजल्ट कंपनी ने पोस्ट किया, तो लॉन्ग टर्म के लिए कंटिन्यू करना चाहिए। उसके बाद है टाइटन एंड इधर पे पंद्रह हज़ार का इन्वेस्टमेंट है, थर्टीन परसेंट का प्रॉफिट आपको मिल रहा है, बहुत अच्छा यहाँ पे कंपनी है, बहुत अच्छा यहाँ पे रिटर्न भी आपको मिल रहा है, तो कंटिन्यू करना चाहिए। उसके बाद है विप्रो एंड ट्वेंटी वन थाउजेंड का इन्वेस्टमेंट है, बारह परसेंट का प्रॉफिट आपको मिल रहा है। कंपनी बहुत स्ट्रॉन्ग है आईटी का एंड इसको ज़रूर लॉन्ग टर्म के लिए कंटिन्यू करना चाहिए। देन नेक्स्ट जो कंपनी है ये है इंडियन एनर्जी एक्सचेंज एंड ग्यारह हज़ार नौ सौ का इन्वेस्टमेंट है, अच्छा प्रॉफिट आपको मिल रहा है एंड आपको बहुत जल्द बोनस भी मिलने वाला है टू इस टू वन का, तो इसको आप कंटिन्यू कर सकते हो। उसके बाद है आई जी एल एंड दो हज़ार छः सौ का इन्वेस्टमेंट है, अभी तो लॉस हो रहा है, अभी गुजरात गैस भी काफ़ी गिर के ट्रेड हो रहा है, आई जी एल भी काफ़ी गिर के ट्रेड हो रहा है, बट आप कह सकते हो कि ये कंपनी मल्टी बैगर स्टॉक है एंड इधर भी एंट्री बैरियर है इनके बिजनेस में, तो लॉन्ग टर्म के लिए कंटिन्यू किया जा सकता है, क्योंकि कोई नए प्लेयर अगर आना चाहता है इस बिजनेस में तो उनको काफ़ी डिफिकल्टी फेस करना पड़ेगा, तो उस वजह से इन कंपनी को काफ़ी फ़ायदा मिलता है क्योंकि ये कंपनी ऑलरेडी स्टेब्लिश्ड प्लेयर है। उसके बाद नेक्स्ट है इन्फोसिस, थर्टी फोर थाउजेंड का इन्वेस्टमेंट है, सात परसेंट का प्रॉफिट मिल रहा है। ये काम आपने बहुत अच्छा किया, ये अच्छे कंपनी में अच्छा एलोकेशन आपने किया है, तो इसको भी आप ज़रूर लॉन्ग टर्म के लिए कंटिन्यू कीजिए।
उसके बाद है मैरिको एंड इधर पे पाँच हज़ार आठ सौ का इन्वेस्टमेंट है। अभी तो कोई प्रॉफिट नहीं है बट कंपनी अपने बहुत अच्छा चूज़ किया तो इसको आप कंटिन्यू कर सकते हो। नेक्स्ट है मुथूट फाइनेंस एंड इधर पे नौ हज़ार का इन्वेस्टमेंट है, चार परसेंट का प्रॉफिट मिल रहा है। मुथूट फाइनेंस एक ऐसा कंपनी है जो कि काफ़ी टाइम से कंसोलिडेशन में, कंपनी अगर देखा जाए तो बहुत अच्छा है, कंपनी का बिजनेस बहुत अच्छा है, रिस्क फ्री बिजनेस है and low risk high rewarding company है। बट काफ़ी टाइम से मुथूट फाइनेंस का जो स्टॉक है एक ही रेंज पे ट्रेड हो रहा है, तो मेरे हिसाब से बहुत जल्द एक फ्रेश ब्रेकआउट हम लोग को मुथूट फाइनेंस में देखने को मिलेगा। उसके बाद नेक्स्ट कंपनी है नौकरी एंड इधर पे थर्टी थ्री थाउजेंड का इन्वेस्टमेंट है। अभी आपको अच्छा प्रॉफिट भी मिल रहा है साढ़े आठ परसेंट का, तो इसको ज़रूर आप लॉन्ग टर्म के लिए कंटिन्यू कीजिए। उसके बाद जो नेक्स्ट कंपनी है डिवीज लैब, ट्वेंटी थाउजेंड का इन्वेस्टमेंट है, चार परसेंट का प्रॉफिट आपको मिल रहा है, तो बहुत बढ़िया कंपनी आपने चूज़ किया है, तो इसको भी आप लॉन्ग टर्म के लिए कंटिन्यू कर सकते हो। एंड फार्मा सेक्टर का मेरे हिसाब से बहुत अच्छा एंड सबसे अच्छा कंपनी है डिवीज लैब, मल्टी बैगर स्टॉक एक एंड कंपाउंडिंग स्टोरी भी कंपनी का बहुत अच्छा है। उसके बाद है डिक्सॉन, नौ हज़ार एक सौ का इन्वेस्टमेंट है, रिटर्न्स बहुत ज़बरदस्त आपको मिल रहा है, तो डिक्सॉन को भी लॉन्ग टर्म के लिए चाहो तो आप कंटिन्यू कर सकते हो एंड अच्छा कंपनी है। एंड अगर देखा जाए तो गवर्नमेंट का जो पी एल आई स्कीम है उसका बहुत ज़्यादा फ़ायदा इस कंपनी को सबसे पहले तो इसको ही मिला था एंड आगे भी मिलेगा इस कंपनी को, तो कंटिन्यू करना चाहिए। उसके बाद है डीमार्ट एंड काफ़ी बड़ा इन्वेस्टमेंट आपने किया है थर्टी फोर थाउजेंड का, इलेवन परसेंट का रिटर्न भी मिल रहा है, बट आई थिंक रिटर्न अभी थोड़ा कम हो गया है, बट फिर भी कंपनी बहुत अच्छा आपने चूज़ किया तो कंटिन्यू करना चाहिए। उसके बाद है हैप्पीएस्ट माइंड, नौ हज़ार सात सौ का इन्वेस्टमेंट है, आपने तो चुन चुन के कंपनीज को ढूंढे हैं एंड uh, उसके बाद रिटर्न आपका है one point two five percent, तो ज़रूर कंटिन्यू करना चाहिए। उसके बाद H D F C life पंद्रह हज़ार का इन्वेस्टमेंट है, लॉस अभी हो रहा है, ज़्यादा टाइम तक स्टॉक नहीं चल रहा है एंड कंसोलिडेट कर रहा है, बट कंपनी अच्छा है तो मेरे हिसाब से कंटिन्यू करना चाहिए। आपकी जगह अगर मैं होता तो मैं ज़रूर कंटिन्यू करता। उसके बाद इस I C I C I bank and छः हज़ार दो सौ का इन्वेस्टमेंट है, कंपनी ने रिसेंटली अपना रिजल्ट पोस्ट किया, बहुत शानदार रिजल्ट है, तो ज़रूर कंटिन्यू आप कर सकते हो, साढ़े आठ परसेंट का रिटर्न्स भी आपको मिल रहा है। उसके बाद जो नेक्स्ट कंपनी है ये है पिडिलाइट एंड सत्रह हज़ार का इन्वेस्टमेंट इधर पे है, तीन परसेंट का आपको प्रॉफिट भी मिल रहा है, तो लॉन्ग टर्म के लिए आप कंटिन्यू कर सकते हो। बट अगेन जैसे कि रूट मोबाइल में बाईस हज़ार का इन्वेस्टमेंट बट पिडिलाइट में सत्रह हज़ार का, तो इस चीज़ के ऊपर थोड़ा सा फोकस कर सकते हो कि जो स्ट्रॉन्ग कंपनीज़ है एंड जो ऑलरेडी कंसिस्टेंट कंपाउंडर कंपनीज़ है वहाँ पे एलोकेशन थोड़ा सा बढ़ा सकते हो। इससे आप कह सकते हो आपका Portfolio स्ट्रॉन्ग रहेगा एंड जो ज़्यादा फ्लक्चुएशन है वो ज़्यादा आपको नहीं देखने को मिलेगा। उसके बाद है पॉलीकैब एंड पॉलीकैब में थर्टी सेवन थाउजेंड या थर्टी एट थाउजेंड का इन्वेस्टमेंट है, अभी तो लॉस हो रहा है बट पॉलीकैब ने भी रिजल्ट डिक्लेयर किया, लास्ट डे तो ज़्यादा कोई इम्पैक्ट नहीं हुआ है बट नेक्स्ट डे हम लोग को देखने को मिलेगा। मेरे हिसाब से सेल्स में बहुत अच्छा ग्रोथ है तो लॉन्ग टर्म के लिए कंटिन्यू करना चाहिए।
उसके बाद है प्रिंस पाइप एंड आठ हज़ार दो सौ का इन्वेस्टमेंट है। अभी तो no profit no loss, but continue करना चाहिए एंड मेरे हिसाब से अच्छा कंपनी अच्छा रिटर्न दे सकता है। उसके बाद है रिलैक्सो एंड रिलैक्सो में थर्टीन थाउजेंड का इन्वेस्टमेंट है, पाँच परसेंट का प्रॉफिट मिल रहा है, बट मेरे हिसाब से इधर पे अगर एलोकेशन थोड़ा ज़्यादा होता तो बेटर होता, पच्चीस हज़ार तक का इन्वेस्टमेंट इधर पे किया जा सकता है, तो इस चीज़ के ऊपर आप फोकस कर सकते हो। बाकी रिलायंस एंड रूट मोबाइल तो ऑलरेडी हमने देख लिया है। तो दोस्तों ये था इनका ओवरऑल Portfolio, जो Portfolio मुझे तो बहुत अच्छा लगा। आप लोगों को कैसा लगा आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। एंड uh, इन्होंने जिन कंपनीज़ को अपने Portfolio में ऐड किया है, सारी कंपनीज़ देखा जाए तो बहुत अच्छी कंपनीज़ है एंड इन सारी कंपनीज़ को लॉन्ग टर्म के लिए कंटिन्यू किया जा सकता है। इन्हीं के ऊपर मैं डेली बेसिस पे वीडियो पोस्ट करता हूँ एंड जो Portfolio Reviews करता हूँ तो वहाँ पे कहता हूँ कि अगर ये कंपनी नहीं है तो इसको ऐड कीजिए, तो इन्होंने उन सारी कंपनीज़ को ऐड किया है जिसके बारे में मैं बताता रहता हूँ। अभी अगर इधर पे एक छोटा सा करेक्शन के बारे में आपको बताऊँ तो वो एफ एम सी जी सेक्टर के रिलेटेड है। एफ एम सी जी सेक्टर की दो कंपनी को आपने चूज़ किया है, एक है मैरिको, दूसरा है डाबर। अगर देखा जाए तो दोनों कंपनी अच्छे, बट uh, मैं कहूँगा कि आप इन दोनों कंपनी से किसी एक को चूज़ कीजिए, ओके। एंड बाकी आप एच यू एल एंड नेस्ले ये जो दो कंपनी है इनमें से किसी एक को चूज़ कर सकते हो, ओके। तो इधर से एक कंपनी एंड इधर से एक कंपनी, तो आपका Portfolio और भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग बन जाएगा। बाकी अपने बैंकिंग इंडस्ट्री में, आईटी में, देन एफ एम सी जी में, पेंट सेक्टर में, केमिकल में, एन बी एफ सी में, देन आपके पास फार्मा का स्टॉक है, तो अलग-अलग सेक्टर में बहुत अच्छी तरीके से आपका Portfolio डाइवर्सिफाइड है। आपके पास रिलैक्सो है, पॉलीकैब है, देन प्रिंस पाइप पे आपने निवेश किया है, एच डी एफ सी लाइफ है, देन इंटरनेट स्टॉक है, इन्फोएज है, टाइटन है, तो बहुत अच्छा Portfolio आपने बनाया है। तो मेरे हिसाब से लॉन्ग टर्म के लिए कंटिन्यू किया जा सकता है। बाकी कुछ लोगों का ऐसा मानना है कि Portfolio में ट्वेंटी स्टॉक से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, कुछ लोगों का ऐसा कहना है कि पंद्रह स्टॉक होना चाहिए। तो अलग-अलग लोगों का डिसीजन अलग-अलग होता है, जो कि होना भी चाहिए, ओके। क्योंकि सबका Portfolio अगर एक जैसा हो जाएगा तो सबको एक जैसा ही रिटर्न मिलेगा। बट अगर आप थोड़ा कॉन्फिडेंट हो कि इस कंपनी में मुझे अच्छा रिटर्न मिल सकता है तो आप आपके हिसाब से निवेश कर सकते हो। बाकी अगर देखा जाए तो इस Portfolio में कोई खराबी नहीं है, कोई ख़राब स्टॉक नहीं है, तो सारे कंपनी को आप कंटिन्यू कर सकते हो। बट अगर एलोकेशन को थोड़ा आप कम करते हो, यानी कि जो कंपनीज इसको थोड़ा कम करते हो, तो ये Portfolio थोड़ा और बेटर रिटर्न दे सकता है, आपको भी आगे आने वाले टाइम में एवरेज करने में थोड़ा आसानी हो जाएगा। बाकी इस लिस्ट में से किसी कंपनी को कम कर पाना मेरे लिए तो बहुत मुश्किल है, क्योंकि आपने कुछ ऐसे वाले ही कंपनी को चूज़ किया है। बाकी एस बी आई कार्ड की जगह आपने मुथूट फाइनेंस में निवेश किया तो वो अच्छा है, बट uh, किसको बोलूँ, सारे अच्छे कंपनी है। तो मेरे हिसाब से ये Portfolio काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, काफ़ी अच्छा है एंड कंटिन्यू करना चाहिए। बाकी मेरे हिसाब से एक भी कंपनी तो ऐसा नहीं कि जिसको आप आपको एग्जिट कर लेना चाहिए, सारे कंपनीज़ को कंटिन्यू किया जा सकता है।
तो चलिए दोस्तों अभी कैलकुलेट कर लेते कि ये जो इनका Portfolio है ये लॉन्ग टर्म में कितना वेल्थ क्रिएट कर सकता है। जैसे कि अभी इनका करेंटली Portfolio का size approximately four lakh eighty thousand का है एंड अगर मान लेते कि 18% का एवरेज रिटर्न ये जनरेट कर पाते हैं इनके Portfolio के ऊपर एंड पाँच साल तक जैसे कि इन्होंने बताया कि ये एटलीस्ट कंटिन्यू करेंगे, तो पाँच साल के बाद चार Lakh अस्सी हज़ार का ये Portfolio कितना बनेगा, तो ये बनेगा ग्यारह Lakh का। जैसे कि मैं आपको हर वीडियो में बताता हूँ कि कंपाउंडिंग का जो एक्चुअल पावर है वो पाँच नहीं दस साल के बाद से देखने को मिलना स्टार्ट होता है। तो I hope ये लंबा ही कंटिन्यू करेंगे, बट जैसे इन्होंने बताया कि पाँच साल तक ये कंटिन्यू करेंगे तो पाँच साल से ही हम कैलकुलेट कर रहे हैं। तो इधर पे ग्यारह Lakh का Portfolio इनका बन जाएगा एंड साथ ही साथ इन्होंने ये भी बताया कि एस I P करेंगे दस से लेके पंद्रह हज़ार का, तो हम एक बीच का अमाउंट ले आए बारह हज़ार का पकड़ लेते कि ये एस I P करते एंड एटीन परसेंट का एवरेज रिटर्न इनको मिलता है। अगर पाँच साल तक ये एस I P को कंटिन्यू करते तो इधर पे भी लगभग इलेवन पॉइंट सेवन Lakh का जो अमाउंट है ये क्रिएट कर सकते हैं। उसके बाद पाँच साल की जगह अगर ये दस साल तक कंटिन्यू करते इस एस I P को, तो इधर पे फोर्टी Lakh का जो अमाउंट है ये बनाया जा सकता है। तो इधर पे फोर्टी Lakh एंड उधर पे तो आप कह सकते हो कि ये और भी काफ़ी बढ़ जाएगा एंड आप कह सकते हो टोटल पचास या साठ करोड़ के बीच आ जाएगा ये इनका wealth. Okay, after ten years अगर इसको फिफ्टीन कर देते तो ये Portfolio और भी काफ़ी बड़ा बन जाएगा एंड पंद्रह साल तक अगर ये कंटिन्यू करते तो जो वैल्यू है Portfolio का तो ये करोड़ के ऊपर चला जाएगा। तो दोस्तों ये, ये था इनका ओवरऑल Portfolio एंड आपके हिसाब से इस Portfolio में क्या कुछ चेंज करना चाहिए, कौन से Stocks को निकाल देना चाहिए एंड कौन से Stocks को होल्ड करना चाहिए, आप कमेंट करके बता सकते हो। बाकी दोस्तों आपको अगर वीडियो अच्छा लगा है तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, साथ ही साथ बेल आइकॉन को भी ज़रूर प्रेस कर देना, तो ऐसे ही अपडेटेड वीडियोस आप लोगों को डेली बेसिस पे मिलते रहेंगे। नीचे दोस्तों Telegram Channel का लिंक मिल जाएगा, चाहो तो ज्वाइन कर सकते हो एंड अगर कुछ एक्स्ट्रा पाना है तो you can join us as a member. तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय बाय।